हेलो दोस्तों, Bigg Boss Marathi 3 सीजन में आज जो है बिग बॉस ने महिलाओं के हाथ में पुरुषों की कमान दे दी है। मतलब अगर खेल में आगे जाना है तो मुझे हेल्प करो, उनसे परमिशन लो, उनको मस्का मारो। हम्म, लेडी स्पेशल हफ्ता है और मालकिन और सेवक का तो टास्क चल ही रहा है, उसके साथ साथ जितने टास्क भी आ रहे हैं सभी में पुरुषों को महिलाओं के सामने चिवताई चिवताई आती है का बोलना तो है ये चिवताई से, लेकिन घरातली चिवताई जो है ना उनको भी मस्का मारना पड़ रहा है। ऐसा टास्क बिग बॉस लेकर आए। वैसे Sneha और मीरा का कल का झगड़ा आज आगे तक बढ़ा। मीरा ने आज क्लैरिफिकेशन किया, मैंने कल ही कहा था कि जो टोन था Sneha का वो मीरा ने उसका टोन के बारे में बात की, तू ऐसे बो, ऐसा बोल नहीं सकती है कि भाई तुला मी जेवायला थोडं पा-, पाहिजे तेवढं घालीन, जितना चाहिए उतना तेरे को खाना दूंगी, गलत है। और आज वो मुद्दा जो है मीरा ने पूरा क्लियर कर, मीरा मतलब दिमाग से थोड़ा निकेतन बोले टाइप खेल रही है वो, लेकिन दिमाग सही रख के मतलब गेम एग्रेशन में खेल रही है, मगर दिमाग एकदम मतलब आगाऊ लग सकती है, थोड़े बहुत ज़्यादा कर रही है ऐसा लग सकता है, लेकिन, अ, मीरा भाई गेम चला रही है बराबर। उसने गायत्री का स्ट्रांग बंधन बना लिया है, अच्छी दोस्ती कर ली है। बगल में पूरे ग्रुप है, सारी महिलाएं एक तरफ हैं और मीरा और गायत्री एक तरफ है, मगर फिर भी उनको डर नहीं लग रहा है, मोल भाव बराबर कर रही है। विशाल जब आया तो विशाल से बोला त्यांच्याबरोबर तुझं आहे, किचनच्या बरोबर तुझं जास्त जमतं, जर काही लागलं तर तू त्यांच्याबरोबर उभा राहणार, मग तुला आम्ही सपोर्ट करणार नाही। सीधे सीधे बोल दिया, सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड। एनीवेज, तो आज क्लियर किया मीरा ने, इतना क्लियर किया, Sneha भी थोड़ी हिल गई और Sneha ने बोला अरे मेरी आवाज़ कोई सुन नहीं रहा। बाद में Sneha ने बोला कि भाई मैं अन्नपूर्णा हूँ, मैं चिढ़ी नहीं, मैं हर्ट हुई क्योंकि Sneha ने चावल ज़्यादा बना दिया था। क्योंकि जब ये बात हुई कि मला जेवण भेटलं नहीं, मुझे खाना नहीं मिला, मैंने बहुत कम खाना खाया, और मीरा ने पूरा सब चुप बैठे थे और मीरा ने शांति से अपना पूरा मुद्दा समझाया। और जब Sneha बोलने लगी तो सारे के सारे लोग चिल्लाने लगे। तो Sneha ने कहा जो चिल्लाएगा उसकी आवाज़ बराबर सब लोग सुनते हो और शांति से जो बोलेगा उसकी आवाज़ नहीं सुनते हो। लेकिन कहीं ना कहीं मीरा ने अपना पॉइंट बहुत स्ट्रांग तरीके से रखा और उसने बताया कि Sneha ने गुस्सा होकर के ज़्यादा चावल बनाया था, मैंने सिर्फ इतना कहा था कि अगर कुकर छोटा है तो एक डब्बे, एक जगह चावल बना लो, एक जगह दाल बना लो, मिक्स करके सेम होने वाला है। दाल चावल का टेस्ट और खिचड़ी का टेस्ट अलग होता है, लेकिन हाँ अगर मीरा का सोल्यूशन गलत नहीं था, कर सकते थे। अगर ज़्यादा लोग हैं, ज़्यादा टाइम लगे तो दो चूल्हे पर दो टोप में अलग-अलग मिला करके फिर उसको पका के दाल चावल का छौंक लगा के खा सकते थे। जो मसाला खिचड़ी में डालना है वो दाल में भी डाल सकते थे। वरण भात केला असता तर लवकर झाला असता, बरोबर बोलते मी। अ, पण Sneha एकदम शांत और स्थिर है, बिल्कुल भी। कल वो इमोशनल हुई थी पॉइंट पे, मगर एकदम आज स्थिरता से उसने वो किया। दो तीन जगह बराबर स्नेहा ने पॉइंट रखा। एक तो यहाँ पर बोला कि मैं अन्नपूर्णा हूँ, मुझे हर्ट हुआ और सब लोग आकर के बोलने लगोगे, चार जन चार बातें बोलेंगे तो हमें समझ में नहीं आएगा, तो किचन खाली होगा तो बेहतर होगा। सुरेखा ने भी साथ दिया कि भाई हमें, मैं और स्नेहा हमारा किचन है, तो बाकी लोग आप लोग अपना सजेशन मत दो क्योंकि इतने सजेशन हम लोग हैंडल नहीं कर सकते। आगे भी जाकर के स्नेहा ने ये कहा कि मीरा जो है आ, क्या बिग बॉस है क्या? बिग बॉस से ज़्यादा मीरा बोलती है, मतलब हे करा ते करा असं करा तसं करा, मीरा क्यों डिक्टेट करती है, वो क्यों डिक्टेट करे? स्नेहा ने ये मुद्दा उठाया। मीरा ने Sonali से कहा कि तुझा टोन बरोबर नहीं, तू कभी मतलब कभी तू कोल्हापुर की बात, कभी तू नॉर्मल मराठी बोलती है, तो कभी तू कोल्हापुर चली जाती है, कोल्हापुर का टोन पकड़ लेती है। मतलब एक तरह से मीरा ने एक्सपोज करने की कोशिश की Sonali को। तो Sonali ने तुरंत उसका क्या जवाब दिया, जबरदस्त जवाब दिया Sonali ने। Sonali ने कहा कि हाँ टोनचं काय आहे, तसं पण बोलते, कधी मग थोड़ा इमोशनल होता तर कोल्हापूरला जाते मी, मतलब थोड़ा मैं ज़्यादा वो हो जाती हूँ तो मैं आवेग में मैं कोल्हापुर की लैंग्वेज में बात करूँ, त्यात काय झालं। और स्नेहा ने Sonali का साथ दिया, बोली हाँ तुझा टोन मला बरोबर वाटतं, टोनमध्ये काय आहे, त्यात त्यात काय झालं। तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि स्नेहा और मीरा में जंग छिड़ चुकी है और Sonali भी आ, मीरा के सामने खड़ी हैं और स्नेहा और Sonali का एक बॉन्ड बनेगा ऑब्वियसली, क्योंकि सामने मीरा के वो लोग अगेंस्ट खड़े हैं। आज मीरा ने डिक्टेट, मतलब पूरा खेल जैसे निकिता बोले से रोज कुछ ना कुछ करती थी, मीरा बहुत कुछ कर रही है। मीरा ने किचन ड्यूटी करने, अब अब किचन ड्यूटी में जो सेवक हैं वही बेडरूम ड्यूटी में है। आविष्कार से कहा कि अभी के अभी बेडरूम साफ करो। आविष्कार ने कहा नहीं खाना खाया है, रात तो करेंगे, नहीं अभी कर लो। झाड़ू लेकर आविष्कार गए, उसने किया और जाके बाद में स्नेहा ने गायत्री, मीरा ने गायत्री से बताया, सॉरी स्नेहा कहा क्या मैंने, मीरा ने, मीरा ने गायत्री से कहा, मैं हिंदी में बोल रही हूँ जानबूझकर क्योंकि बहुत सारे लोग जो है ना वो हिंद मराठी बिग बॉस देख रहे हैं, हमारे रिव्यू देख रहे हैं, उनको मराठी उतनी अच्छे समझ में नहीं आती है, तो मैं थोड़ा थोड़ा मराठी बोलूँगी और हिंदी बोलूँगी ताकि ज़्यादा लोगों को समझ में आए। बहुत से लोग रिव्यू देखते हैं जिनको मराठी समझ में नहीं आती, मगर वो सब लोग मराठी थोड़ा थोड़ा सीख जाएंगे मुझे लगता है। ऑल द बेस्ट. तो आ, मीरा ने कहा गायत्री से कि ये जो अक्षय आविष्कार जो कर रहा है कि मतलब हाँ आता कर तो आता ये, तो इसको किसी ने वहाँ से कान भरे हैं। अब मीरा ने आ, किसकी तरफ इशारा किया, सुरेखा या फिर स्नेहा, उस तरफ यानी वो लोग, या मीनल, क्योंकि मीनल से भी पट्टी नहीं है उनकी, मीरा की कुछ खास पट्टी नहीं है, तो ये उन लोगों की तरफ कुछ ना इशारा करते हुए कहा कि क्योंकि आविष्कार जो है ऑब्वियसली स्नेहा वहाँ पर हैं और आविष्कार का स्नेहा की तरफ झुकाव है, हालांकि दोनों ने क्लियरली कुछ भी ऐसी बात नहीं की, मगर आज आविष्कार जब मनाने गए थे तब भी दिखा वो हमें।
तो ये क्लियरली मीनल के मन, मीरा के मन में शंका आ रही है कि आविष्कार को किचन की टीम ने किसी ने उसे कान भरे हैं कि तू हिच्चे बरोबर राड़ा कर, मुद्दाम तू करू नकोस, जो भी बोलेगी ना तो करू नकोस, मतलब तू उससे लड़, उससे भिड़, ये किचन वालों ने बोला है। और जब आविष्कार आज बिग बॉस ने कहा कि चिवताई टास्क है, आपको जाकर सबको कन्विंस करना पड़ेगा, लड़कों को लड़कियों को, कि भाई कौन से दो लोगों को वो टास्क खेलने के लिए भेज रही हैं और उन दो लोगों में से जो टास्क जीतेगा उसको पॉइंट मिलेगा। तो इसमें पहले इसमें विकास और उत्कर्ष इनका नाम आया कि विकास और उत्कर्ष, ये तो स्ट्रेटजी है जो स्ट्रांग है, जय स्ट्रांग है, विशाल स्ट्रांग है, उसको सेकंड बार उसका नाम लिया, विशाल स्ट्रांग है। हालांकि स्ट्रांग तो आ, विकास अब तक मतलब गेम में आज विकास अपना थोड़ा गेम दिखा रहे थे। आज उन्होंने गायत्री के साथ भी बनाया कि हम लोग बॉन्ड बना के स्ट्रैटेजी बनाई कि ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, प्लान बनाया, लोगों को लगने दो हम एंड तक साथ में खेलेंगे। तो स्ट्रांग लोग मतलब जय को किसी ने जय का नाम ही नहीं लिया अब तक। तीसरा राउंड, हाँ सेकंड राउंड चल गया, जय का नाम नहीं लिया गया। सेकंड बार में विशाल और अक्षय का नाम लिया गया। तो दादुस और ये लोग, दादुस और कौन ये आ, आ, दादुस और जय बचे हुए हैं, दादुस जय और एक और कौन बचा है, विकास विशाल, आ, ये कौन बचा है एक और, क्यों किसको भूल रही हूँ मैं, एनीवेज पंद्रह लोग हैं ना, आठ लड़कियां हैं और सात लड़के हैं। तो अब ये इतना इंटरेस्टिंग जंग का माहौल बन गया। पहली बार में तो भाई उत्कर्ष को एक पॉइंट मिल गया, सामान देने का टास्क था, उसके बाद जिसको ज़्यादा सामान मिलेगा वो जीतेगा। और ओ my God, मुझे लगा कि गायत्री की स्ट्रेटजी जो है भारी पड़ेगी और उत्कर्ष जीत जाएंगे और ये सॉरी विकास जीत जाएंगे, उत्कर्ष हार जाएंगे, क्योंकि गायत्री ने विकास को बहुत सारी पिन्स दी थी। अब पिन छोटी होती है, पिन को विकास ने स्ट्रेटजी की जेब में रखो, मालूम नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि पिन बड़ी आसानी से आप बहुत सारी जेब में डाल करके रख सकते हो। और गिनती में, क्योंकि गिनती गिननी थी, ये ऐसे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, गिनती में ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन उत्कर्ष उत्कर्ष सबके फेवरेट है। उत्कर्ष एक तो बहुत शांत हैं और कोई तीन पाँच ज़्यादा नहीं कर रहे हैं, बहुत अच्छा एक डिसेंट पर्सनालिटी लग रहे हैं और शायद उनका बाहर की इमेज में बहुत ज़्यादा नहीं जानती है, शायद उनकी बाहर की इमेज बहुत ज़्यादा अच्छे इंसान की होगी, इसलिए सब लोग उनको सपोर्ट कर रहे थे। उत्कर्ष को 424 उनके पास सामान निकले और 407, हाँ 407 में निकले आ, आ, इनके पास, विकास के पास। अब चूंकि अपना ये दोनों फ्रेंड्स हैं, गायत्री और मीरा। गायत्री और विकास की ऑलरेडी अच्छी दोस्ती है, तो कहीं ना कहीं मीरा, गायत्री और विकास की एक टीम बनी हुई, क्योंकि गायत्री क्योंकि विकास ने आकर के टोन की बात पे सपोर्ट किया, स्नेहा वाली बात पे, सॉरी स्नेहा वाली बात पे आकर के सपोर्ट किया मीरा को कि सॉरी सोना, हाँ सुन स्नेहा वाली, सॉरी स्नेहा वाली वो मुद्दा कि हाँ जो उन्होंने बोला क्लियर किया, वो टोन सही नहीं लगा। लेकिन आज गेम में आ, मीरा ने दोनों को सपोर्ट किया, मीरा ने बहुत सारा सामान अपना निकाल करके दे दिया, तो बहुत बड़ी बात है। सुरेखा ने तारीफ भी की मीरा की कि भाई मीरा ने इतना सामान निकाल के, देखिए लड़कियां हैं, मुलींना आपली सगळे आपल्या सगळ्या वस्तू हवी असतात, आपण नाही वापरणार ना, एक्स्ट्रा असला तो पण सामान आपल्याला हवं आहे, आपण टाकत नाही का काय पण. मी तर माझं घर भरून ठेवलं आहे, काय पण सामान टाकायला बरंच वाटत नाही, काय आहे भरून ठेव भरून ठेव, सेफ्टी पिन भरून ठेव, ही पिन तिकडचे पंधरा वर्ष आधीचे कपडे पण ठेवलेले आहेत. तर मुलींची ही सवय असते. त्यात मीराने आणि गायत्रीने आपली केवढी सामान केवढ्या वस्तू दिल्या, तर त्यासाठी ह्या मुलींचा आपल्याला कौतुक करायला हवं. और सुरेखा ने लास्ट में तारीफ की, कौतुक किया, मतलब तारीफ की। कौतुक का मतलब हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा, हिंदी और मराठी में थोड़ा थोड़ा अलग होता है। हालांकि जिससे मैं दोनों शब्द एक जगह से आए, लेकिन समझने में थोड़ा मतलब अलग अलग हो जाता है। तो बहुत तारीफ़ की सुरेखा ने कि मीरा की वजह से ये टास्क इतना अच्छा हुआ। या उसके बाद दूसरा टास्क जो आया उसमें रिक्शा चलाना था। भाई बिग बॉस कितना टॉर्चर करते हैं यार, खाना खा रहे थे बच्चे, उसमें आपने बजर बजा दी, बेचारे खाना छोड़कर गए और खाना छोड़ के जाने के बाद रात को पौने एक बजे तक, मिडनाइट, मध्यरात्री पावणे एक वाजेपर्यंत रिक्षाचा ओढ रिक्षाची ओढाओढ चालू होती। आणि काय टास्क होता, मस्त छान टास्क होता, टास्क का प्लानिंग बहुत अच्छा था कि आपल्या नावडत्या, मतलब लड़के चलाएंगे दो जन, जो लड़कियां उनको पसंद नहीं करती उनको उनको डिस्टर्ब करना है, उनके रिक्शे में बैठना है ताकि उनकी स्पीड स्लो हो जाए और वो कम चला पाए। ये टास्क अब तक रुका हुआ है, इसके में विजय का फैसला नहीं हुआ, जीत का फैसला नहीं हुआ है। दोनों ने गेम खेला, हालांकि विशाल जो है उन्होंने, विशाल ने बहुत अच्छे से ओवरटेक किया, लास्ट में उन्होंने वो अंदर से लिया जो गलत नियम तोड़ा है। अब इसमें संचालक कौन है, बिग बॉस देखने वाले हैं, क्या होने वाला है कल पता चलेगा। लेकिन अक्षय भी अच्छा खेल रहे थे। अक्षय ने एक बार फाउल किया, उस पर सब लोगों ने, क्योंकि अक्षय से ज़्यादा लोग विशाल को पसंद कर रहे हैं। आज विशाल इमोशनल हो गए थे जब थोड़े से पॉइंट्स के लिए विकास हार गया तो विशाल इमोशनल हो गए और सुरेखा ने उनको चुप भी कराया। तो काफ़ी सारे मुद्दे आज उठकर आए। आ, विकास में, में क्या पॉइंट और है, I think मैंने कवर कर लिया। चिवताई चिवताई दार उघड, चिवताई चिवताई दार उघड, मस्त छान, कितने सालों बाद ये लाइन सुनी, मुझे बहुत अच्छा लगा।
आ, हाँ, विशाल ने आज जब बार्गेन करने आए, मोल भाव करने आए थे मीरा और गायत्री के साथ, क्योंकि विशाल को पता है कि वहाँ की छह औरतें जो है वो उनके पाले में हैं, उनको उन्होंने अपने आ, उनको पानी में उतार लिया है, वो लोग उसको सपोर्ट करेंगे क्योंकि विशाल ने अच्छा बॉन्ड बनाया उनके साथ। लेकिन मीरा और गायत्री इनका अलग टोली है, यहाँ पे विकास है। हालांकि विशाल का विकास से भी अच्छा है, जब आज विकास हारे तो विशाल इमोशनल हो गए, लेकिन वो आए यहाँ पे कन्विंस करने के लिए। तो क्लियर कट मीरा ने कहा, बघ तुझा त्यांच्याबरोबर जास्त आहे, उद्या जर काही झालं तर तू त्यांच्याबरोबर उभा राहणारच, मग मी तुला कशाला सपोर्ट करणार। क्लियर बोला उसने कि जब किचन टीम के साथ में है तू तो भाई क्या ही है फिर अब। तो एंड तक मीरा और गायत्री ने नहीं सपोर्ट किया विशाल को, वो लोग उसके रिक्शा में बैठते रहे। और जिस तरह से आज मीनल और Sonali रिक्शे में कूद रहे थे वो डेंजरस हो सकता था, उनको चोट लग सकती थी। हालांकि घास है, नीचे ग्रास है, मगर जो ट्रैक था वो प्रॉपर ट्रैक बिछाया गया था ताकि रिक्शा चल पाए, तो उस पर लगने पर चोट लग सकती थी, जो which is not safe. Surekha ने हालांकि बॉस की तरह पूरा कहा कि जो रूल में लिखा है वैसा करो, ये ऐसा मत करो, ही ये कूद फांद मत करो। तो सुरेखा एक घर में जो है ताई की या आ, आई तो नहीं बोलूँगी, ताई की भूमिका निभा रही सुरेखा ताई, एकदम बॉस की तरह, सब लोग उनकी बातें सुनते भी हैं, मानते हैं। मीरा और गायत्री क्या करते हैं देखने में मजा आएगा। अभी ग्रुप्स बन चुके हैं दो अलग अलग, दुश्मनियां पैदा हो चुके हैं, जंग ऐलान जंग हो चुका है Sneha और मीरा के बीच, मीरा और Sonali के बीच, Sneha और Sonali साथ आते नजर आ रहे हैं। तो अब मजा आएगा। ये कंपटीशन जो है इस हफ्ते महिलांच्या हाती आहे। पुढच्या आठवड्यात बघूया काय करतात बिग बॉस। बिग बॉस आपण नाही, आपण आपल्याला सुचणार नाही ना ते बिग बॉस करणार। अपनी सोच जहाँ पर ख़त्म होती है ना वहाँ से बिग बॉस का की सोच शुरू होती है। तो इसलिए मज़ा आएगा खेल खेलने में, खेल देखने में। और आप लोग की फेवरेट कॉन्टेस्टेंट्स कौन है मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और मेरा मराठी का रिव्यू आपको अच्छा लग रहा है या नहीं वो भी ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा रोज़ रोज़ बिग बॉस देखने और उसका रिव्यू करने का मन करे। आप लोग सब लोग प्यार और साथ देंगे तो बैंग ऑन। भेटूया लवकरच। बाय।